Hello and welcome everyone. तो कैसे हैं आप सब? I hope you are all well. So यहाँ पर पार्ट टू है Body fluids and circulation का, पार्ट वन मैंने इसका अपलोड किया है। सो, यहाँ पर आप देख सकते हो कि जो हमारा Body fluids and circulation है चैप्टर नंबर 18 है क्लास 11th biology का, और जो ह्यूमन फिजियोलॉजी है उसका यूनिट थर्ड है, unit one that is digestion and absorption वो हमने कंप्लीट किया है। उसके बाद breathing and exchange of gases वो भी हमने कंप्लीट किया है। सो इस पार्ट से हम इसको भी कंप्लीट करेंगे। सो यहाँ पर आप देख सकते हो which of the following organs will only receives oxygenated blood, skin, lungs, spleen, liver. आपको बोलना है कि इनमें से कौन सा ऑर्गन खाली ऑक्सीजनेटेड ब्लड रिसीव करता है। इसका जो करेक्ट ऑप्शन है वो है स्प्लीन। स्प्लीन यहाँ पर आपका ऑर्गन है, ओके, और ये खाली ऑक्सीजनेटेड ब्लड रिसीव करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आप यहाँ पर देख सकते हो, the blood cells which help in the transportation of fats are erythrocytes, lymphocytes, monocytes, neutrophils. इसका जो करेक्ट ऑप्शन है वो है ऑप्शन बी लिम्फोसाइट्स। तो यहाँ पर फैट्स जब एब्जॉर्ब होते हैं तो उसके बाद इनको ट्रांसपोर्ट करना है, ओके, डिफरेंट सेल्स तक पहुँचाना है, डिफरेंट टिश्यूज़ तक। सो यहाँ पर लिम्फोसाइट्स मदद करती हैं ट्रांसपोर्टेशन ऑफ फैट्स, क्योंकि जो फैट्स हैं, ओके, जो हमारा लिम्फ होता है, ओके, लिम्फ जिसको हम टिश्यू फ्लूइड या इंटरस्टिशियल फ्लूइड भी कहते हैं, लिम्फ में लिम्फोसाइट्स होती हैं। लिम्फोसाइट्स टू टाइप्स की होती हैं, मैंने पार्ट वन में बोला है, B lymphocytes and T lymphocytes. So ये इम्यून रेस्पॉन्स के लिए भी इन्वॉल्व होती हैं, और यहाँ पर जो लिम्फ में ये लिम्फोसाइट्स होती हैं, ये यहाँ पर लिम्फ में फैट्स ट्रांसपोर्ट होते हैं, सो लिम्फोसाइट्स इनको मदद करती हैं ट्रांसपोर्टेशन के लिए फैट्स को, ओके। सो यहाँ पर आपको यह भी याद रखना है कि जो फैट्स हैं ये एब्जॉर्ब होते हैं लिम्फ में, लिम्फ में एब्जॉर्ब होते हैं, ये डायरेक्टली ब्लड में एब्जॉर्ब नहीं होते हैं। इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि जो फैट्स हैं ये डायरेक्टली ब्लड में एब्जॉर्ब नहीं होते हैं, पहले लिम्फ में होते हैं। कहाँ पे? लैक्टियल जो प्रेजेंट होते हैं इंटेस्टाइनल विलाई में, जो हमारे इंटेस्टाइनल्स होते हैं वहाँ पर छोटे छोटे इंटेस्टाइनल विलाई होते हैं जो एब्जॉर्प्शन के लिए होते हैं, तो फैट्स वहाँ पर एब्जॉर्ब होते हैं इंटेस्टाइनल विलाई में। किस में एब्जॉर्ब होते हैं? लैक्टियल्स में। लैक्टियल्स के लैक्टियल्स में यहाँ पर लिम्फ होता है तो लिम्फ में फैट जाते हैं। लिम्फ यहाँ पर इंटरस्टिशियल फ्लूइड है या टिश्यू फ्लूइड है, ओके। सो ये लिम्फेटिक सिस्टम कंस्टिट्यूट करता है। सो लिम्फ में आपके यहाँ पर लिम्फोसाइट्स हैं, बी लिम्फोसाइट्स हैं, टी लिम्फोसाइट्स हैं। सो ये याद रखना, ये पॉइंट्स याद रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन आप यहाँ पर देख सकते हो, in ABO system of blood groups, O blood group lacks antigens, lacks antibodies, lacks antigens but has antibodies, lacks antibodies but has antigens. आपको पता होगा कि हम ह्यूमन्स में A B O blood group system present हैं और हमारे पास फोर ब्लड ग्रुप्स होते हैं, Blood group A, blood group B, blood group A B and blood group O. तो यहाँ पर ब्लड ग्रुप ओ की बात हो रही है। ब्लड ग्रुप ओ आपको पता होगा कि यूनिवर्सल डोनर होता है। ब्लड ग्रुप ओ आप किसी भी पेशेंट को दे सकते हो। तो आपको पता होगा कि अगर किसी पेशेंट को यहाँ पर कोई ब्लड ज़रूरत होता है तो पहले उस पेशेंट का चेक किया जाता है। अगर उसका बी है तो हम पहले बी को ढूंढते हैं, ओके, बी ब्लड ग्रुप वाले इंसान को। इसी तरीके से अगर किसी पेशेंट का ए है तो फिर हम ए वाले को देखते हैं। इसी तरीके से अगर किसी का ए बी है तो हम ए बी वाले हेल्थी इंसान को ढूंढते हैं जो ब्लड दे सके। सो, यहाँ पर जो ओ है ओ यूनिवर्सल डोनर है, आप उस पेशेंट को ओ दे सकते हो अगर आपको इनमें से नहीं मिला, या आप पहले भी दे सकते हो, क्योंकि जो ब्लड ग्रुप ओ है इसमें यहाँ पर एंटीजन्स नहीं होती हैं मगर एंटीबॉडीज़ होते हैं, किसके खिलाफ, ए एंड बी के खिलाफ। सो, जब एंटीजन्स नहीं होते हैं तो एंटीजन एंटीबॉडी कॉम्प्लेक्स नहीं बनेगा, ओके। तो यहाँ पर कोई मसला नहीं है, एंटीजन एंटीबॉडी कॉम्प्लेक्स नहीं बनेगा। आपको पता होगा कि अगर आपके बॉडी में कोई फॉरेन ऑर्गेनिज्म चला जाता है, कोई बैक्टीरिया, हार्मफुल बैक्टीरिया या वायरस या फंजाई चला जाता है, तो उसके खिलाफ हमारी जो इम्यून सिस्टम है वो यहाँ पर एंटीबॉडीज़ प्रोड्यूस करता है। सो फिर यहाँ पर एंटीबॉडीज़ एंटीजन के साथ मिलती हैं, एंटीजन एंटीबॉडी कॉम्प्लेक्स बनता है, तो यहाँ पर ये उस बैक्टीरिया या वायरस या फंजाई को खा जाता है जब एंटीजन एंटीबॉडी कॉम्प्लेक्स बनता है। सो, जब यहाँ पर अगर एंटीजन एंटीबॉडी कॉम्प्लेक्स नहीं बनेगा तो ये उसका कुछ नहीं बिगाड़ सकता है। अगर यहाँ पर पेशेंट ए ब्लड ग्रुप है और मैंने ओ, ओ, ओ ब्लड ग्रुप इसमें डाला, तो यहाँ पर जब एंटीजन एंटीबॉडी कॉम्प्लेक्स नहीं बनेगा तो यहाँ पर ये इसकी, इसको कुछ नहीं कर सकता है, ब्लड ग्रुप ओ को, इसकी सेल्स को कुछ नहीं कर सकता है क्योंकि इसमें एंटीजन प्रेजेंट नहीं होते हैं। सो ब्लड ग्रुप ओ को याद रखना कि ये यूनिवर्सल डोनर है। अगर हम ब्लड ग्रुप ए बी की बात करें तो ये यूनिवर्सल रिसिपिएंट होता है, ओके, ये याद रखना, ओके, यूनिवर्सल रिसिपिएंट। सो जो ब्लड ग्रुप ए बी होता है, आप यहाँ पर इसको ब्लड ग्रुप ए दे दो कुछ नहीं होगा, ब्लड ग्रुप बी दे दो या ब्लड ग्रुप ओ दे दो कुछ नहीं होगा, या ब्लड ग्रुप ए बी, तो इससे तो कुछ भी नहीं होगा। तो यहाँ पर ये यूनिवर्सल रिसिपिएंट है, तो आप इसको कोई भी ब्लड ग्रुप दे सकते हो क्योंकि इसमें एंटीबॉडीज़ किसी के भी खिलाफ नहीं होती हैं, ओके। इसमें यहाँ पर एंटीबॉडीज़ नहीं होते हैं, सो यहाँ पर ये ओ का अपोजिट है, इसमें एंटीबॉडीज़ नहीं होते हैं लेकिन एंटीजन्स होते हैं, याद रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन आप यहाँ पर देख सकते हो, the non granulated white blood corpuscles are. Option A आप देख सकते हो बी सी डी। इसका जो करेक्ट ऑप्शन है वो है ऑप्शन डी। अगर आपने पार्ट ए देखा है तो आपको ये आया होगा। Lymphocytes and monocytes are non granulated.
सो, अगर हम डब्ल्यू बी सीज की बात करें जिनको हम ल्यूकोसाइट्स भी कहते हैं, ये टू टाइप्स के होते हैं mainly granulated cytes and non granulated. Okay, so यहाँ पर हमको नॉन ग्रेनुलेटेड पूछा गया है तो lymphocytes and monocytes non granulated होते हैं। ओके, सो लिम्फोसाइट्स फिर टू टाइप्स की होते हैं, अभी मैंने बोला बी एंड टी लिम्फोसाइट्स। तो नॉन ग्रेनुलेटेड में यहाँ पर याद रखना लिम्फोसाइट्स एंड मोनोसाइट्स। अगर हम ग्रेनुलेटेड की बात करें इसमें फिर बेसोफिल्स, एसिनोफिल्स एंड न्यूट्रोफिल्स आती हैं। Lymph is a modified blood that contains. Lymph की मैंने बात की, ओके, लिम्फ की मैंने पहले भी बात की कि इंटरस्टिशियल फ्लूइड हम इसको कहते हैं या इसको हम टिश्यू फ्लूइड कहते हैं। सो, इसमें ऑल कंटेंट्स होते हैं एक्सेप्ट आर बी सीज। जो यहाँ पर फॉर्म्ड एलिमेंट्स जिनको हम कहते हैं आर बी सीज, यहाँ पर इस पे नहीं होते हैं। आर बी सीज को हम एर्थोसाइट्स भी कहते हैं। ओके, और डब्ल्यू बी सीज को हम क्या कहते हैं, ल्यूकोसाइट्स। सो इसमें यहाँ पर ऑल कंटेंट्स होते हैं except R B C and certain proteins. So यहाँ पर आर बी सी को हम एर्थोसाइट्स कहते हैं, डब्ल्यू बी सी को हम ल्यूकोसाइट्स कहते हैं, और हमारे ब्लड में प्लेटलेट्स भी होते हैं। ओके, प्लेटलेट्स भी होते हैं। सो प्लेटलेट्स को हम क्या कहते हैं, थ्रोम्बोसाइट्स। याद रखना, आरबीसी को एर्थोसाइट, डब्ल्यूबीसी को ल्यूकोसाइट, प्लेटलेट्स को थ्रोम्बोसाइट्स। नेक्स्ट क्वेश्चन आप यहाँ पर देख सकते हो, circulatory system of earthworm is open, closed, both A and B, open anteriorly. So यहाँ पर इसका जो करेक्ट ऑप्शन है, आपको पता होगा कि जो अर्थवर्म है ये फाइलम एनिलिडा से बिलोंग करती हैं। ओके, और फाइलम एनिलिडा और फाइलम जो हम हैं फाइलम कॉर्डेटा, इनमें क्या होता है, क्लोज्ड सर्कुलेटरी सिस्टम। खाली ये दो फाइलम है, ये याद रखना बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है। एनिलिडा और कॉर्डेटा में क्लोज्ड सर्कुलेटरी सिस्टम होता है। सो अर्थवर्म में भी क्या होगा, क्लोज्ड सर्कुलेटरी सिस्टम, क्योंकि ये फाइलम एनिलिडा से बिलोंग करती हैं, ये याद रखना, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है। फाइलम एनिलिडा का क्लोज्ड सर्कुलेटरी सिस्टम है। सो, यहाँ पर फिर से ही क्वेश्चन है, क्लोज्ड ब्लड वेस्कुलर सिस्टम किन में होता है, अर्थवर्म जो कि फाइलम एनिलिडा से बिलोंग करती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आप यहाँ पर देख सकते हो, bundle of His is a network of nerve fibers found throughout the heart, muscle fibers distributed throughout the heart walls, muscle fibers found only in the ventricular wall, nerve fibers distributed in ventricles. इसका जो करेक्ट ऑप्शन है वो है ऑप्शन सी। ओके, जो हमारा हार्ट होता है, यहाँ पर मैं रफ डायग्राम बनाऊंगा। ओके, इसमें फोर चैम्बर्स होते हैं। सो ये मेरे पास यहाँ पर राइट एट्रिया है। ओके, राइट एट्रिया है, ये मेरे पास राइट वेंट्रिकल है, ये लेफ्ट एट्रिया है। ओके, ये लेफ्ट एट्रिया है, ये वाला, ये वाला लेफ्ट एट्रिया है और ये लेफ्ट वेंट्रिकल है। सो यहाँ पर bundle of His is a network of, bundle of His यहाँ पर मसल फाइबर्स होते हैं और आपको ये खाली वेंट्रिकल्स में दिखेंगे, जो कि यहाँ पर आप देख सकते हो ये खाली वेंट्रिकल्स में होती हैं। ये मसल फाइबर्स होती हैं जो कि खाली वेंट्रिकल्स में होती हैं।
Next one, the wall of heart is made up of epicardium, myocardium, endocardium, all of these. Correct option is all of these. जो हार्ट का वॉल होता है वो एपिकार्डियम का भी बना होता है, मायोकार्डियम भी एंड एंडोकार्डियम, ये उसके तीन पार्ट्स हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आप यहाँ पर देख सकते हो, in the cardiac cycle diastole is the number of heart beats per minute, the relaxation period after contraction of heart, the forceful pumping action of the heart, the contraction period after relaxation of the heart. Option B is the correct option. आपको पता होगा कि जो कार्डियक साइकिल होता है इसमें सिस्टोल एंड डायस्टोल होता है। सिस्टोल कंट्रैक्शन है और डायस्टोल रिलैक्सेशन पीरियड होता है आफ्टर कंट्रैक्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन आप यहाँ पर देख सकते हो, a person with blood group A requires blood, the blood group which can be given is. यहाँ पर एक पर्सन है, एक पेशेंट है, इसका ब्लड ग्रुप ए है, तो हम इसका यहाँ पर इसको अब ब्लड की ज़रूरत है, हम इसको कौन से ब्लड ग्रुप यहाँ पर दे सकते हैं। यहाँ पर इसका ब्लड ग्रुप ए है तो ए हम दे सकते हैं। ओके, फर्स्ट हम देखेंगे कि यहाँ पर जो यहाँ पर पेशेंट मेरा ब्लड ग्रुप ए है, फर्स्ट में यहाँ पर हेल्थी कोई पर्सन ढूंढूंगा जिसका ब्लड ग्रुप ए होगा। सो यहाँ पर हम इसको ए वाला दे सकते हैं। सो यहाँ पर भी ए है, यहाँ पर भी ए है, यहाँ पर भी ए है। सो मैंने आपको पहले ही बोला कि जो ब्लड ग्रुप ओ होता है ये यूनिवर्सल डोनर होता है, हम सब किसी को भी ये दे सकते हैं ब्लड ग्रुप ओ। सो इसका जो करेक्ट ऑप्शन है वह है option C A and O. Okay, patient था ए तो ए तो हम दे सकते हैं क्योंकि ये खुद भी ए है, ए हम दे सकते हैं, लेकिन ओ भी दे सकते हैं क्योंकि ओ यूनिवर्सल डोनर है, इसमें एंटीजन्स नहीं होते हैं ओ में। नेक्स्ट क्वेश्चन आप यहाँ पर देख सकते हो, largest internal vein from alimentary canal to liver is aorta, hepatic artery, hepatic vein, hepatic portal vein. So the correct option is option D, hepatic portal vein. सबसे बड़ी यहाँ पर इंटरनल वेन होती हैं जो कि एलिमेंट्री कनाल से लेकर लिवर तक होती हैं। सो।